अच्छा हमारा next topic है permutation इसे इंदी में होते है क्रमच है तो कि हम आम तो ठाने से पढ़ रखा है class 11 में ही पढ़ रखा है इसे हमने वो तो अलग था है यह हम पढ़ने है group based पर तो वो क्या दा है इसके definition होती है if a mapping f g belongs to g then it is called a transformation और यह जो transformation and if a mapping is one one and on two then it is called a permutation one one on two का होना बहुत जरूरी है अदर्वाइस वो permutation form नहीं कर लेगा example नहीं थे जी के element one और two ले लिए तो नंबर और चाहना हो इसके जो possible जो आपके transformation होगे possible transformation वो आपकी हो जाएंगे एक यह हो जाएगा एक आपका यह हो जाएगा आपका दूसरा होगे तिसरा पर कुछ ऐसा हो जाएगा तो आप चौद्रा कुछ ऐसा हो जाएगा तो आपके आपके चाहर पास्पर इसके इमें खाली चुटी और यह दो दे रहा है तो वो बन बन उन्टी नहीं है बन वन उन्टी से पहला और दूसरा ही है तो यही दो आपके क्या हो जाएगे यही तो आपके नमब पर्मूटेशन वो आपका फर्मूना वहता है यहां पर दो होथो तो दो का फैक्ट्रीयल कितना हो जाएगे धो ही होता है इस पर जैसे भी चेक कर सकते हैं हमारा रूसरा चाहरे है रेप्रेजेंटेशन पर्मूटेशन को क्या से हम देखेंगे पर्मूटेशन तो हमने पढ़ ली है उसका रेप्रेजेंटेशन क्या से होता वो देखो अगर कोई चीर या से लिखा हुआ है और उसकी जो इमेज है यह इसे हम होते हैं इस चीज पूरे को हम गोलेंगे यह क्या है रेप्रेसेंटेशन पर्मूटेशन का है इस कॉल्ड अब पर्मूटेशन ढूरे तबड़ है झाज हम होते है प्रिजेंटेशन उफ पर्मोटेशन